हलो एस्टुडेंट गुड मार्नी मेरा नाम है के सिंग रानर मैं हूँ आप लोगों का मैस्ट टीचर और आप लोगों का मोस्ट वेलकम करता हूँ आपके अपने ही यूटूब चैनल एमिंग हाई हिंदी पर आटुडेंट आज यह वीडियो बिलकुल लाच तक देखिएगा क्यों क्यों कि मैं आप लोगों को आज क्लाश तुवेल का संबन्ध और फलन का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है फलनों का परकार उसको मैं प्रहाने जा रहा हूँ इसलिए वीडियो को लाच तक देखिएगा चैनल पर नाया चैनल को सब्सक्राइब किजिए और बेले के दवाईए ताकि आगे आने बले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और हाँ अगर आपको इसका हW चाहिए नोट्स चाहिए तो आपको लिक नि हिंदी मार्द्यम से पढ़ रहे है ताकि उनका भी तैयारी क्लास 12 की अची तरीका से हो सके तो मैं आप लोगो को अज क्या परहने वाला हूँ बलकि आप लोगों को फलन के परकार के बारे में पहना है कि फलन के परकार क्या होते हैं, क्या होता है, कैसे होता है, आप लोगों को आज पुरे जनकारी मिलेगा, इसलिए आज वीडियो को बिल्कुल एसकिप मत कीजिएगा और वीडियो को लाट देखिएगा, तो मैं आप वह चार प्रकार का important है और उसी से मिलाकर कुछ प्रकार का और फान का प्रकार पढ़ना होता है और कुछ और टैप का फान का प्रकार पढ़ना होता है और बाद में पढ़ेंगे लेकिन जो सबसे पहले important है मैं उसको तो पढ़नू उसके बाद जो कम important है मैं उसको बाद में द फिर उसके बाद कौन पढ़ना है बहु एकी फलन पढ़ना है फिर अच्छादक फलन और फिर अंता छेपी फलन आप लोगों को पढ़ना है क्लार्ट वेल्थ में जो कि सबसे इंपोर्टेट आप लोगों को फलनों के परकार यहां समद नहीं यहां भी लिखा गया पता नही कैसे लिखा गया गलत से यहां भी आप लोगों को फलन होगा फलन के परकार यहां पे आप लोगों को पढ़ना है ना important सबसे वह एक एक की फलन बहुएकी फलन अच्छादक फलन और अच्छे कि फ्लन से देखिए आप लोगों को अश्क्री पर दीख रहा है एक क्या की फ्लन आप लोगों को नाम से कुछ पर चाल रहा है एक क्या की एक क्या की किसे मिलकर बना होता है तो आप लोग जान क्लास्टेट में पढ़े हों कि एक क्या की एक पलस एक यानि एक पलस एक से मिलक आप लोग को आप लोग बताईए इससे आप लोग को समाझ में आ रहा होगा तो बलेगर सार इससे हमको समाझ में थोड़ा बहुत तो आ रहा है पूरा नहीं समाझ में आ रहा है लेकिन थोड़ा बहुत समाझ में आ रहा है कि कोई ऐसा फलन होगा जिसको एक से एक का फलन समझ में आए ना इतना समझ में तो बहुत अच्छा मैं आगे बताऊंगा एक आप लोगों को और किलियर हो जाएगा तो मैं देखिए बताता हूं देखिए आप क्या लिखा हुआ है एक की फलन का डिफिनेशन फलन जहां फलन बन रहा है A से B के बीचे बन रहा है जो बन रहा है आप लोगों को फलन वह A से B के बीचे बन रहा है एक आपकी फलन का हलाता है यदि प्रांथ A के अलग-अलग अब्यवों का सह प्रांथ B में यहाँ सर्वथा है सर्वथा अलग-अलग प्रतिवीम होते हैं यानि कहने का मतलब कि जो स समुच्य हमारा A है और समुच्य हमारा B है इसमें अगर कोई बना रहे है फ्रलान तो आप लोग को A से B के बीच में जुतना भी इलमेंट है उसका अलग-अलग प्रतिवीम होगा तो वो कहला जाएगा हम लोग को एक काया की फ्रलान ये हमको पढ़कर समझ में इतना तो आ ग आप लोगों को एक और एक के बीचे में प्रतिवीम हो यानि सेट A का जितना भी अभ्यव हो आप लोगों को सेट B के जितना भी अभ्यव है उसे अलग-अलग आप लोगों को उसका प्रतिवीम हो तो वो आप लोगों को एक आकी फंद कहलाता है जैसे आप मैं आप लोगो को X, Y, Z, P और समुच्य B में आप लोगों को यहाँ पे 1, 2, 3 और 4 हैं तो एक आकी होने के लिए क्या होना चाहिए हम लोगों को प्रांथ से सहा प्रांथ में वा एक और केवल एक ही परतिवीम होना चाहिए यानि X का भी केवल एक ही परतिवीम होना चाहिए Y का भी केवल एक परतिवीम होना चाहिए और जो हैं P है सेट समुच्य A में उसका भी आगर केबल एक ही परतिवीम होगा न तो वो हम लोगों को एक काया की फ्रंड कहलाएगा इतना तो आप लोगों को समझ में आ गाया होगा एक काया की फ्रंड किसे बोलते हैं और कुछ एक गिजाम पर करव यह बताईए तो और फ löगों को कौन सा फ्रंड है यह बताईए कि आप लोगों कौन सा फ्रंड यह बताईए कि कि जो पहला समुच्या है उसमें जितना फिलमेन्ट है वो आप लोगों को प्रतीवीम उसका होना चाहिए समुच्या वीम है तर फ्ञांन कहलाएगा लेकिन यहाँ जो एस है इसका तो कोई प्रतीवीम है यह यह नहीं है सぇ तो यह फ्ञांन होगा यह आप लोगों को फ़लन हैं ही नहीं तो यह आप लोगों को क्या कहलाएगा एक आकी फ़लन या कोई फ़लन आप होए वो क्या कहलाएगा जब यह फ़लन है नहीं नहीं तब तो इसका बात ही खतम हो गया ना मैं आप लोग को एक एक जामपल करवाता हूं जो आप लोग को फ़लन होगा यहां पर आप लोग को दिख रहा है यह देखिए आप लोग को एक एक जामपल दिया हुआ है यह आप लोगों को एक जामपल है किसका तो एक एक का देखिए समुच्छे A में यहाँ पर 1, A, B, C, D है और समुच्छे B में यहाँ पर P, Q, R, S है तो यह क्या की होने के लिए केबल और केबल A से प्रांग से आप लोगों को पैरिसर में केबल और केबल एक ही परतिवीम होना चाहिए तो आप लोगों देख सकते हैं कि यहाँ A है नाम का अब्यव है उसका केबल एक ही परतिवीम P है फिर यहाँ देख सकते हैं B नाम का अब्यव है उसका भी केबल एक ह ऌर कि फलन हुआ मैं आप लोग को और कुछ इक तीरी फोर और फाइव समचय भी में अप लोगए 4 9 16 25 तो यह बताईए कि यह एक आयका完成 है की नहीं एक갈 यह एक आयका की फ़रन है कि नहीं आप लोग़ों का C priced वाक्स में अंसर देना है कि यह क्या की है कि नहीं तो बूलिएंगा सारी यह एक फिलन नहीं है तो मैं बोलूँगा क्यों तो बहुत रहागा है यहां दूर्प सेट समुचने में दो और तीन नाम का जो अब्यर्व हैं उसका दो एक ही परतिभीम है व्लें येखिवल 4 है लेकिन ये कि होने देखिए इसको बताईए कि ये कायकी हेकी नहीं देखिए तो यहाँ पे आप लोगों को 5, 2, 3, 4, 1 है और यहाँ पे आप लोगों को 6, 7, 8, 9, और 10 है A से B के बीच में आप लोगों को फ्रन बन रहा है 5 को बन रहा है देखिए ऐसे है ये बताईए कि यह कायकी है कि नहीं तो बोलेगे सार यह कायकी है सार बोलेगे कैसे कि यह कायकी इसलिए है सार क्योंकि यह आप लोगों को बोले थे कि एकायकी फन होने के लिए जो समुच्छे A में है ना उसका केबल और केबल एक ही परतिवीम होना चाहिए और यह आप लोग हमको condition satisfy भी कर रहा है से मुच्छे A में जितना भी अभ्यव है उसका केबल एक ही परतिवीम है तो यह कायकी होगा न सार तो यह आसा टूडेटियेंट यह कायकी होगा आप लोग को एक कायकी फ्लन तो आगे चलते हैं आप लोगगो जो next फ्लन है बहु एक फ्लन उसको भी आप लोगगो को अच्छी तरी कर समझाऊंगा ने का कोशिश करूँगा देखिए आप लोगों को दिख रहा है ना बहु एक की फ़लान इसको पर्सक्राइब कुछ समाज में आ रहा है कि नहीं क्योंकि जब तक आप खुद समाजने का कोशिश नहीं कीजिएगा आप लोगों को समाज में खुद आप समझने का कोशिश किजिएगा तो उससे आप लोगों को ज़्यादा का कोशिश में आएगा अगर कुछ समाज में नहीं आया तो फिर तो मैं हूँ ना तो फिर मैं आप लोगों को समझाने के लिए हैं हूँ तो आप लोगों को मैं पिर समझा दूँगा कि हाँ आप देखिया ऐसे से होता है नहीं आप लोग को समझ में आता आप कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट कीजिए वहां मैं आप लोग को अंसा जरूर देने का कोशिज करूंगा देखिए क्या आप बुला जारा है बहु एक की फरंड में यह बुला जा रहा है कि फलान ए से बी के पीचे बन रहा है एक बहु एकी फरंड कहलाता है यानि जो फरंड बहु एकी फरंड कब कहलाता है यादि प्रांट के दो या दो से अधीक अभ्यावों का सा प्रांट बी में केवल एक ही परतिवीम हो अभी हम लोग ने एकायकी में क्या पढ़े थे बताईए अभी हम लो दो किसी दो अभय आपका या तीन आपका या चार अभय जितना भी हो एक से ज़ादा होना चाहिए उसका परतिबीम एक होना चाहिए तो वह कहला जाएगा आप लोगको बहु एक फ़लण तो अप लोगको कुछ समझ में आगया गया जिसे देखिए आप लोग को समुचे A है और यह आप लोग को समुचे B है समुचे A से समुचे B कि में आप लोग को ठान बनायागा है कि यहाँ पर दिखिएगा कि A नाम का अव्यब है उसका पतिवीम केबल P है और यहाँ B और C नाम का जुआब ब्यभाना उसका एक ही परतिबीम है और हम लोग को जानते हैं कि एक आक होने के लिए एक परतिबीम नहीं होना चाहिए लेकिन अगर एक परतिबीम हो गया ना तो वो हम लोग को बहुई एक की फालान कहलाता है आप लोग को समयद में आ गए होगा अगर परतिबीम है यानि यह तो फ्ल चेक कीजिए को फालन हो गाहील नहीं आइसानी सबसे पहले जब आ आप चेक कीजिए लेक परकार के बारे में तो वह चेक की जिएगा के फालन है कि नहींSo चेक करने पर पादक है याकान या और और कोई पर का फ्लन है उसके बाद चेक किजिएगा पहले आप जिरूर्द कि फ्लन कहला जाएगा और एक प्रक्र वाथा हूं देखिए यहां प determine लाई देखिए यहां पर सभी है और समुच्य विर्था मुजक्षा में आप लोग को वांड को फोर फाइव है पे आप लोगों हां वांड टू धीरी और फोर हैं देखिए तो यह आप लोगो को बहु यह प्र रही कि नहीं इन उसके बार आप लोगो को यह बताना है कि यह बहु यह की है कि नहीं आप लोγα को यह बताना है कि producers आप फान के बाद हैं वोलें ये तो सर फालन है, कैसे फालन है? क्योंकि समुच्य A में जितना भी अभ्यव है, उसका कोई न कोई प्रतिवीम है और उसका किसी का भी दो प्रतिवीम नहीं है तो यह हम लोग को फ्राण है सरकर, यह कि मैं आप लोग को फ्राण के बारे में बताया था फ्राण का डिपनेशन ही, कि फ्राण उसको बोलते हैं, कि फ्राण होने के लिए समुच्य A में जितना भी अबयव है ना, उसका परतिवीम किसी कोई न कोई होना चाहिए, और उसका दो प्रतिवीम नहीं हो चाहिए, अगर वह दो प्रतिवीम उसका हो गया, तो वह आप लोग को फ्राण नहीं कहलाएगा, यानि यह तो फ्राण है, यहां तो चेक होगा कि फ्राण है, अब हमको यह चेक करना है, कि यह बहु एकी है कि नहीं, तो आप देखेंगे, कि इसलिए ये तो बहुएकी हो गहीं क्योंकि हम लोग जानते हैं कि बहुएकी होने के लिए कम से कम कोई दो अब्वेव को समुच्य बी में एक पर्थिभीम होना चाहिए यानि समुच्य B में जो आप लोगों को बना रहा है बहुए की फलन तब आप लोगों को समुच्य B में A से किसी भी दो अब्यव का एक पर्ति बीम होना चाहिए अगर एक पर्ति बीम हो गया तो वो हम लोगों को बहुए की फलन कहलाता है तो यह आप लोगों को क्या है यह आप लोगों को बहुए एक ही फ़लन है आप लोगों को मैं एक ही जाप पलाओ कर बाता है देखिए यह समुच्छे A है आप लोगों को समुच्छे B है समुच्छे A में आप लोगों को माली जैकी है 1, 2, 3, 5 5, 4 आजेंसा मुझे अभी में आप लोगकोई-x,-p,-w,-h और-z है तो इए आप लोगको बताना है सबसे पहले ये आप लोगको बताना comment करके कि ये फरन है की नहीं और अगर फरन है तो ये बहु एकी है कि ये काय की है अप लोगको इस question मटाना है कि बहुँ ये की है की है कि यह का है कि है आप उसके बहुँ ये की है की नहीं, तो हम लोग चेक करते हैं, तो चेक करेंगे पुण के लिए, ये में कोई कोई अभ्यम नहीं है जो छोटा हुआ है धेखेंगे कि नहीं आप लोग कोई आप लोग कोई कोई दो परतिविम है यानि यह तो फ्लन है। उसके बाद हम लोगों को चेक करना है啊 कि नहीं बहुत एक के चेक करने के लिए आप लोगों से अगर within ऐम से बना रहे हैं फ़लन तो सा उच्छी वी कमें किया ईसा अब्याव होना चाहिए जो किसी दो अब्याव का पर्तिभी हो श् salad आप देख सकते हैं कि one नाम का ब्यव है और तू नाम का ब्यव है ना उसका केबल एक ही पत्र वी में कौन है वो X है इसलिए ये आप लोगों को बहु एक ही फ्रैन हो आईसा संबंध है यह बताइए कि आप लोग को क्या सबसे पहले बताइए कि फलन है कि नहीं और फलन है उसके वाद आप लोग बताइए कि बहु यह की है कि यह का की है फलन चेकरने के वाद आप लोग बताइए कि यह कॉमेंट करके कि यह बहु यह की है कि यह का की है तो दे यह तो फ़लन होगा उसके बाद आप लोग क्या चेक करना है कि यह बहु एकी है कि एक आकी है तो चेक करिएगा तब बोलिए कि सार यह फ़लान यह हम लोगों को एक आकी फ़लन है क्यों कि हम लोगों को समुच्य A से समुच्य B में संबंद बन रहा है जितना भी समुच्य A म लोगों को एका की देखिए यह आप लोगों को एका की फलन आप लोगों को है चलिए आगे आप लोगों को चलता है वह अच्छादक और अनच्छादक प्रप्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प आप लोग को दो परकार का जो फ्लन का परकार था वो समझ में कि आया कि नहीं आप लोग कॉमेंट के जरूर बॉक्स में दीजिए जरूर आप लोग अंसर जल्दी से करके सबसे पहले कॉमेंट बॉक्स में अंसर दीजिए और वीडियो को लाइक नहीं कीजिए तो वीडियो अच्छादक फरन किसको बोलते हैं जो आप लोग को ठाड़ परकार का जो है न फरन के परकार के बार में वो आप लोग को सबसे इंपॉर्टन है मैं उसको देखता हूं तो आप लोग को एक स्कीनी पर देख रहा है कुछ-कुछ आप लोग खुद से कुछ समाहिने का कीजिए वान तू थेरी फॉर फाइव शिक्स सेवन एट नाइन टेन आप लोग ने समझ कुछ ना कुछ नहीं समझे होंगों देखिए क्या अच्छादक फरन में तो बढ़ आप फलन जब बन रहा है एस से बी के बीच में आप देखिए छूट यहां पर यह भी ना यहां एस से बी के बीचे बन रहा है अच्छादक फरन कहलाता है यदि सह परांथ बी का परतेक अब्यब परांथ एक किसी ना किसी अब्यब के साथ पति बीम अबस्या हो यानि बोला जा रहा है ना शुडेंट अच्छादक फरन होने के लिए कि समुच्य बीम है यह जितना भी अब्यव है ना वो किसी ना किसी के साथ सम्बंद में होना चाहिए यानि आप लोग ना जब आप लोग का छादक होने के लिए जितना भी आप लोग को अब्यव है ना वो सब सम्बंद में होना चाहिए यानि समुच्य A का जितना भी अब्यव है वो भी सम्बंद में होना च हैं वो आप लोगों को समुच्च एक के साथ संबंद में होना चाहिए तब अच्छादक फन कहलाएगा तो बोलिए पुछिएगा कि सार यहां तो सिर्फ बी का बात किया गए आप एक बात कैसा कर दिये तो एक फन होने के लिए तो चाहिए एक जितना भी आप लोगों को चाहिए तब फन कहलाएगा इसलिए मैंने दोनों का बात कर दिया यानि समुच्च ए और समुच्च एक का परते एक अब्याब संबंद में हो और समुच्च एक किसी का दो परतिवीम नहीं हो तो वो आप लोगों को अच्छादक फन कहलाता है किसे कहते हैं तो मैं फिर से में आप लोगों को होता है प्रांत यह फ्लानम में आप लोगों को प्रांत होता है और यह आप लोगों को सह प्रांत होता है तो यानि सह प्रांत बी का परते एक अब्याब प्रांत यानि समुच्च ए कि किसी ना किसी अब्याब का परतिवीम अबस्य हो यानि समुच्च a का जितना भी अब जितना है वो समझे b किसी न किसी अबयब मैं जरूर जितना भी समझे बी का है वो संबन्ध में परतिवीम उसका होना चाहिए तब आप लोगो को अच्छादक फ्रन कहलायेगा यहां पर देखी आप लोगो को एक दिया और साहअं परांथ का handicap होता है तो हम लोगों को समुचय वी में इतना भी अब्यब है न उसको भी संब्ध में है ना और हम लोग पता है कि हम लोग परिसर किसको बोलते हैं समुच्य बीवलाव्याव जो समुच्य एक कि दोस्कों गेंचाँ जय्कों बोलते तो जो सब्सक्राइब को डिख सकते हैं कि यहां साफ रंठ की आया तो प्र लेगा साफ प्रंठ हम लोग लेगा पारिशर सर पारिशर सर आ गया हम लोग को पी कीव और पारिशर आया यहां पे हम लोग को पारिशर सर आ गया पी कीव और हम लोग को पारिशर आया तो आप लोग खुद बताए कि साह परांट और यह आप लोग को एक्वल है कि नहीं आप लोग बताईए कि साह परां आच टाइब का फारान के पर बारे में जो की है आंता छेयपी फ़लन की अंता 6 पी फहलन किसको बोलते बताओ किसको बूलेंगे अंता छेयपी, हम लुग उसको बोलेंगे कि कोई समुचय वीम है न कोई न कोई एक एक अप्ध्यव जरूर हो जो बच जाना चाहिए यानि उसका कोई न कोई किसी का परतिवीम नहीं होना चाहिए यानि जैसे यहाँ पर P, Q, R है न अगर यहाँ पर कोई और एक अभ्यव होता और वो किसी के साथ किसी का परतिवीम नहीं होता तो वो हम लोगों को कहलाता तो आप लोगों को आगे मैं है उसको मैं पहाऊंगा लेकिन इसके पहले मैं अच्छादक फलन का कुछ एक्जामपल करवाता हूँ, देखिए, आप लोगों को बताना है कि यह अच्छादक फलन है कि नहीं, सबसे पहले आपको यह बताना है कि यह फलन है कि नहीं, देखिए तो आप लोगों को, यहाँ पर दो समुच्या, लोगों को समुच्य B है समुच्य A में आप लोगों को है क्या 1 2 3 4 समुच्य B में आप लोगों को है 5 6 7 8 और यह आप लोगों को सबसे पहले बताना है कि यह कौन सबसे पहले बताना कि फरन है कि नहीं सबसे पहले आप लोगों को बताना है कि यह फरन है कि नहीं अगर यह फर है कि नहीं कि इसलिए मैं अभी आंता छेपी का बात नहीं करूं गा आगा बात करूंगा कि की इसलिए यह फलन तो होगा आप लोगको ये वह उसक्ति है किम commissioner A कि je तो यह सुदिन्ट यह फ्लोग को यह होगा की यह आप लोग को एक किलने में असान हो दिख coc C के बहू जब da कि यह कैसे मानने देख ब्रज़ब्त सब्सक्राइब है यह आप लोग को मिएक में आसान हो दिखे यह आप लोग को हम लोगों को हो जाएगा बहु एकी फलन आप लोगों को यह हो जाहयागा। आप लोगों को हो जायाएगा। कि ये अच्छादक है कि नहीं वो लेगा सर अच्छादक ये अच्छादक नहीं है सर क्यों नहीं है क्योंकि अच्छादक होने के लिए समुच्चे A B में जितना भी अभ्यव है वो किसी न किसी का परतिबीम होना चाहिए लेकिन जो यहां एट बेचारा बचा हुआ है वो किसी का भी परतिभीम है ही नहीं तो वह अच्छादक फलन नहीं होगा सर यानि यह आप लोगों को अच्छादक फलन नहीं है तो यह कौन कौन है यह आप लोगों को फैलन फ्रस्पले फलन है उसके बाद आप लोगों को बह है और यहाठ आप लोग को समीच्छे में आप लोग को गाज में अप लोक East theory 45 और का आप लोग को यह बताना है कि नहीं उसके बताना कि बहू lebih हैं कि है उसके बार लोग को यह मudos है कि अठ हाद अग्धञी में इसके पहले हैं फलन तो ऐसी देखने में लग रहा है क्योंकि जितना भी समुच्छे एक अभ्यव है वो किसी ने किसी के साथ संबंध में है और उसका केवल एक ही प्रतिवीव है इसलिए यह सार तो फलन होगा जरूर यह सबसे पहले यह तो फलन है यह आप लोगों को फलन है उसके आप लो केवल एक ही का प्रतिवीम है यानि समुच्छ केवल और केवल एक ही किसी के साथ संबंध में इसलिए यह हम लोगों को एक आग्की हो जाएगा तो यह सर्स चूडिये पर परतिबी में यह है भी यानि यह आप लोगों को अच्छादक भी है सर तो यह आप लोगों को अच्छादक भी फलन आप लोगों को है यानि आप लोगों को यह हो गया तीनों परकार का फलन तब आप लोगों को चलते हैं इंडेश्ट नंबर कोशन पर कोशन नंबर 7 पर आप लोगों को वहाँ पे कुछ कोशन आओं में करवाता हूई जामपल उसके बाद आगे चलूँगा अन्ता छेपी पे देखिए एक एक जामपल मैं करवा रहा हूँ question number 7 आप लोगों को दीख रहा है student बताना है आप लोगों को सबसे पहले कि ये फलन है कि नहीं अगर फलन है उसके बाद आप लोगों को बताना है ये है एक आयकी है कि बहु एकी है उसके बाद आप लोगों को बताना है कि ये अचादक है कि नहीं तो मैं बताओं ये आप लोगों कर रहा है इसलिए यह तो फन है उसकार बोलीएंगा एक होगा हम लोगों को बहुए की फन होगा क्योंपि यहां एक सब्सक्राइब ओ उर टू दोनों का यह पर्तिभीम है इसलिए हम लोगों को क्या हो जायागा बहुए एक की फन हो जाएगा आप लोगों को यह आप लोगों को बहुएक की फ्रन भी होगा देखिए यह आप लोगों को बहुएक की फ्रन भी होगा उसके वाद आप लोगों के बताना था कि यह अच्छादक है कि नहीं तो यह अच्छादक नहीं है क्योंकि अच्छादक होने के लिए समुच्य बीम यह इसलिए आप लोगों को अचानक फलन नहीं होगा चलते हैं आप लोगों को आंता शैपी फलन पर उसके बाल मैं QUESTION करवाओंगा अच्छा चाकूछ QUESTION आप लोगों के लिए 6 है और 2, 8 QUESTION है उसके बाद, करवाओंगा आंता बहुत असान असन कोशन है और उसमें दो कोशन जो बहुत इंपोर्टेंट वह आप लोगों से बोर्ड एकजाम में पुछर आ चुका है एक मार्क्स में इसलिए लाज तक देखिया जरूर देखिए मैं करवा रहा हूं आप लोगों को आंता छेपी फ्रंट आंता छेपी फ् जरूर चाहिए वह किसी का प्रतिवीम नहीं हो जैसे आप यहां देख सकते हैं कि जो है एस नाम का अब्याब समुच्य बीमें वह किसी का प्रतिवीम नहीं है तो यह हम लोगों को आंता छेपी फ्रंट कहला जाएगा आप लोग यहां देख सकते हैं कि फलन जो बन रहा है यानि समुच्छे जो आप लोगों को समुच्छे बी है और समुच्छे बी के हम लोग बीच में फन बना रहे हैं तो समुच्छे बी में एक आयसा जुरूर कोई अब्यब होना चाहिए जो किसी का पर्तिवीम नहीं हो यानि समुझे एक किसी भी नमबर का पर्तिवीम नहीं हो तो वह हम लोगों कहला जाता है अन्ता छेपी फलन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग बनाये हैं A से B के बीचे बना रहे हैं फलन तो यहां से देख सकते हैं कि एक को परतिवीम है P, B का है Q, C का है Q और आप लोगों को D का है R, लेकिन जो A है समुच्य बीमें, वह किसी का भी परतिवीम नहीं है और वह बच गया, इसलिए हम लोगों को यह कहला जायागा अन्ता 6P फलन आप लोगों को नोट्स में एक बात निकरा है कि जो सहफ परांथ है न वह परिसर का उप समुच्य होता है मैं आप लोगों को बता चुका था, इसलिए मैं इसका ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा क्योंकि आप लोगों नहीं देखें है तो पीड़ी भी है सिर्फ वीडियो आख देखिए और वहाँ पर आप लोगों को पता चल जाएगा कि हाँ कैसे होता है सहफ परांथ परिसर का उप समुच्य है इहां पर मैं आप लोगों को बुर याँ निकालने के लिए क्या चाहफ परांत निकाल है और परिसर हम लोग को आ जाएगा पीक्यू आर झाहाँ परिसर आ जा जाएगा तो यहां तो हम निकाल चुके, अन्ता छेपी आप लोग को स्तरमाज में आये कि नहीं, कॉमुनिक ने बताईएगा, फिर से मैं एक बता, दूएक वार, तो आप लोग लिए अन्ता छेपी फ्रन, ता अन्ता छेपी फ्रन उसको बोलते हैं, ना स्टुडेंट, गिस समुच्य प्रश्बी में एक ऐसा बेव होन चाहिए, जो आजाद हो, तो वह आप लोग को अन्ता छेपी फ्रन कहलाता है, और मैं आप लोग को को स्तरम करवाता हूं, उससे आप लोग को थोड़ा माना कर्फूजन भी होगा, तो अच्छी तरीका से किलियर हो जायागा, देखिए, आप लोग का मैं दिखा रहा हूं, यहां से मैं करवारा हूं कोशन, इसको अब बताना है कि यह कौन सा फ्रन है, सबसे परले आप लोग के यह बताना है, यह फ्रन है कि अगैकी है और अच्छादक है कि आंता छेपी है, तो बताना सुरू किजिए एक नंबर से, देख बोल सबते हैं कि समुच प्रण होने के लिए समुचे एक किसी भी इव्प करेंगे यह फंधने हम उसके बाद second number question देखिए, second number question बोलिए किसार ये भी हम लोगों का फ्रन नहीं है, क्योंकि समुचियब A में जितना भी अब्यव है, वो फ्रन होने के लिए संबंध में होना चाहिए, लेकिन ये आप जो चार नाम का अब्यव है, वो किसी के साथ संबंध में नहीं है, जो question number आप लोगों को ठाट दिख रहा है, इसको बताए कि ये फ्रन है कि नहीं, तो बोलेगा सार ये फ्रन, ये तो फ्रन है सर, कैसे फ्रन है, क्योंकि समुच्चे A का जितना भी अब्यव है, वो संबंध में है, उसका केबल और केबल A की प्रतिव है, इसलिए ये तो फ् सबसे फ्रन है, उसके बद आप लोगों को बताना है कि ये बहु एकी है कि ये क्या की है, तो बोलेगा सार, ये हम लोगों को बहु एकी फ्रन है, कैसे बहु एकी फ्रन है, क्योंकि समुच्चे A B में जो A नाम का अब्यव है, वो दो अब्यव का प्रतिविम है, वो बान का यह कहला गया बहुए एक हम लोगों नहीं आई अकेला है इसलिए हम लोगों त्छे-पपन हो जाएगा या या आ नाम केसी नाम का प्रतिबित नहीं है और किसी हम लोगों को साध हैं 2020 लोगों को मिल गाया है हाँ पर आप को यहाँ पर तीने मार्ट मिल गया आगे चलते हैं कंट निभर फोर फोर सबसे हो है क्यों ये वह से मुद्ट है क्यों किसी के साथ सम्बंध में है और उसका केवल और केवल एंक ही है इसलिए तो फन होगा सर यह आप लोग को फलन है उसके पूल यह बताइए ना कि यह आंटच आप लोग बताइए कि यह बहु एक यह क्या की है तो बनेगे सार यह हम लोग को एक यह की फन है क्योंकि समुच्छ वी में जितना भी अब बैब उसका केबल और केबल एक ही एकाय की फलन हो जाएगा अब आप लोग ये बताइए कि ये एकाय की बहु एकी तो है नहीं तो अब हम लोग बताना है कि अन्ता छेपी है कि ये आप लोग को अच्छादक है ये आप लोग को ये बताना है तो बताइए तो बलियेगा सर यह फलान, यह हम लोग को अच्छादक फारन होगा सर, क्यों अच्छादक फारन होगा, क्यों अच्छादक होने के लिए हम लोग को समुच्य B में जितना भी अबब है, वो आप लोग को किसी ना किसी का परत्वीम होना चाहिए, और जितना भी समुच्य B में अबब है न, ज प्ष्टूडेट आप लोगों को यह हो जाएगा अब आप लोग को चाहज नमबर फाइब है इसको बताइए कि आप लोगको फ़रन है क्यों कि प्रन है क्यों कि इसलिए यह आप लोगों को है बहु एकी फ़न है क्यों कि समूच्य भी में जो है समूच्य भी में जो आभ्याब ए है वो दो आभ्याब का पर्तिवी में इसलिए सब्सक्राइब यह बहु एक लुए क्या अच्छादक है तो यहां पर देख सकते हैं कि आप लोगों को औन्ता च्यपी कह लाता है इसलिए हम लोगों को यह हो गया अन्ता 6P फलन हम लोगों को हो गया आगे देखिए इत कोस्टन को solve कर चुके 5 नमबर को 4 को भी solve कर दिये 5 को भी solve कर दिये और 6 को देखते है लाट नमबर उसके बाद मैं आप लोगों को दो bad problem मतलब आप लोगों को लिखा हुआ रहता है अब लोगों को नहीं दिया हुए और 17 बेदिया हुए अप और खुद से निकालना हो गा और खुद से बताना और आप लोगों को बने एकाएक है तो अब लोगों को कुशन करवादा होगा इसलिए वीडियो को लाट जी होगो देखिएगा देखिए आप लोगों को इस पर इसको बताइए कि फ़न है कि नहीं तो बोलेगा सार यह फ़लान फ़लान तो है सर क्योंकि समुच्य एम जितना भी अब्यव है वह किसी कि ना किसी के साथ संबंध में है और समुच्य वह किसका और केवल एक ही पर्तिव है इसलिए तो फ़न ह आप लोगों को फ़न होगा उसको आप लोगों को यह बताना है कि यह बहु एक है कि एक है आप लोगों को यह बता यह बहु एक है कि है वह लेगा सार यह एक है कि फ़न होगा क्योंकि समुच्य अभी में जितना भी अब्यव है ना वह केवल और केवल एक ही का पर्तिवीम है इस लिए सार यह हम लोगो यह का की फालान हो जाएगा एक की फ्रन हम लोगों को हो जाएगा आगे आप लोगों को इस नहीं है इसलिए हम लोगों को यह अच्छा दक फलन है तो आप लोगों को एक्जाम्पल में करवाया उसको आप लोगों ने सॉल वैस्थानी से कर दिया अब चलते हैं दो अच्छा कोश्ण जो आप लोगों से बोड एकजाम में पूचा जाया गया है देखिए यहां पर दिखा रहा है बताए क हुआ है 2 बराबर एक सको है कि तो बलेंगोगे सार एहां तो हम लोगों को सब्सक्राइए समुच्य और समुच्य धिया नहीं है तो हम लोग कैसे बताएंगे किये का कि इ supplements कुद से कि ये बोओ एक है कि ये क्या कि है देखिए मैं निकलताओं आप लोगो ना ऐसा कोई यह मान भून है ना स्वेंट समू एक्स बराबार कि जिससे आप लोगों को अगर दो आ गया मतलब कोई मैं करेक बता दो देखिए जब हम जिस देखिए एक सब्सक्राइब लिए वाइब वाइब या या नि हम लोगों को उबाइब आगया यानि हम लोगों को समुच्छे ए हम लोगों को समुच्छे ए है समुच्छे ए में हम लोगों को एक्स है और समुच्छे बी में हम लोगों को बाई है अगर हम वान रख रहे हैं और माइनस भी रख रहे हैं तो हम लोगों को दोनों का एक ही पर्ति भी मा रहा है यानि हम लोगों को सारी कहीं न कहीं ये को यह की फन कहलाता है और हम लोग जब देखें चेक करके अपने मन से कोई नंबर रखके हैं तो हम देखें कि दो अब्यव है उसका और केबल एक ही परतिम है इसलिए हम लोग को यह बहुँ एक ही फन कहला जाएगा आप लोगो स्वाज में आ गया होगा कि अब को समाज में आ गया ना कि यह बहुँ एक ही फन होगा तो अब कोशन नमर टू को आप लोग खुद सॉल्ड करके बताएगा अगर को सॉल्ड नहीं नहीं हुआ तो कोमेंट करके बताएगा मैं आगले वीडियो में सबसे पहले में यह कोशन सॉल्ड कर दूँगा आप अगर। हैकि कि यह बताने है कि एक आस्व लिए अप लोगगको लिए ृटावो रहा यह आप लोग को लिए आप लोगग है आप लोगा यह बताना है देखिए है इसका आप लोग देखिए नहीं इसको मत देखिए गाँ इसको अप लोग नहीं दिखाऊंगा देखाऊंगा आप लोग देख चुके होंगे तो आज के लिए इतना ही रखते हैं एक्षुडेंट मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में आप वीडियो का अब इसे दिख रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा आपे फ्रेंड्स ही भी शरी कीजिएगा ताकि आप लोगों को फ्रेंड्स भी क्लास टुबेल्थ का हिंदी माध्यम से अच्छी तरिकस तयारी कर सके तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक लिए जय हिंद बंद्य मातराम